नमस्कार दोस्तों CDSL Share में हमें पिछले कुछ दिनों से लगातार गिरावट देखने को मिली है और दोस्तों ये शेयर अपने हाई प्राइस से अभी 40 परसेंट से भी ज़्यादा नीचे आ गया है। तो चलिए आज के वीडियो में करते हैं इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि क्या अब इस शेयर में खरीदारी करने का एक अच्छा मौका आ गया है या फिर अभी भी हमें इस शेयर में कोई पोजीशन नहीं लेनी चाहिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो चार्ट है उसको मैं जूम कर लेता हूँ और अगर हम डिस्कस करते हैं इस शेयर में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के बारे में तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस शेयर में वन थाउजेंड फोर्टीन रुपीज़ का लेवल एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बन चुका है इस शेयर में, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से ये शेयर इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। और दोस्तों ये जो लेवल है, ये लेवल पहले इस शेयर के लिए एक बहुत ज़्यादा अच्छा सपोर्ट था, क्योंकि पहले भी इस शेयर में जब हमें लगातार क्रैश देखने को मिला था तब इस शेयर ने इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था और उसके बाद हमें एक अच्छी तेज़ी दिखाई थी। और दोस्तों तेज़ी के बाद जब गिरावट आई तभी भी इस शेयर ने कुछ दिनों तक इसी लेवल पर सपोर्ट लिया, पर उसके बाद इस शेयर ने 1014 का सपोर्ट तोड़ दिया और ये शेयर इस लेवल के नीचे आ गया। तो अब ये जो सपोर्ट था, ये लेवल अब इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 1014 का लेवल एक बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। दोस्तों अगर ये शेयर इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट देता है तो हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। और उसके बाद दूसरा जो रेजिस्टेंस है इस शेयर में वो है वन थाउजेंड सेवेंटी टू रुपीज़ का लेवल। आप देख सकते हो यहाँ पर ये वाला लेवल है, ये भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं सपोर्ट की तो हमें ऐसे तो इस शेयर में अभी कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट नहीं दिख रहा, पर अगर हम इस शेयर में थोड़ा सा अगर प्रीवियस ईयर्स का डेटा देखते हैं कि जब ये शेयर 2021 के जून के मंथ में इसी लेवल्स पर ट्रेड कर रहा था तो इस शेयर ने किस लेवल पर सपोर्ट लिया था, तो हमें दिखता है कि ये शेयर ने 960 के लेवल पर सपोर्ट लिया था। आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर कई दिनों तक इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम सपोर्ट लिया था और उसके बाद हमें एक बहुत ही शानदार जंप देखने को मिला था। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस शेयर ने 960 के लेवल्स पर सपोर्ट लिया था और उसके बाद ये शेयर सीधा पहुँच गया था सिक्सटीन हंड्रेड रुपीज़ तक। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 2021 में इस शेयर ने 960 के लेवल पर एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट लिया था। तो अभी भी ये शेयर में जब हमें लगातार गिरावट देखने को मिली है और अब जब ये शेयर 989 तक आ गया है तो चांसेस है कि ये शेयर वापस से अभी 960 के लेवल पर सपोर्ट लेगा और उसके बाद हमें एक अच्छी तेज़ी दिखाएगा, क्योंकि दोस्तों दूसरा तो इस शेयर में अभी कोई इंपॉर्टेंट सपोर्ट नहीं है। अगर हम बात करते हैं कि अगर ये शेयर 960 का सपोर्ट तोड़ देता है तो क्या होगा, तो दोस्तों यहाँ पर अगर ये शेयर 960 का सपोर्ट तोड़ देगा तो हमें वापस एक बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि उसके बाद दूसरा जो सपोर्ट है वो है 893 रुपीज़ का लेवल। तो यहाँ पर दोस्तों इस शेयर में अभी एक जो इम्पोर्टेंट सबसे ज़्यादा सपोर्ट है वो है 960 का लेवल। तो सबसे बेस्ट सिचुएशन यही है कि ये शेयर इस लेवल के इधर टिक जाता है, क्योंकि अगर ये शेयर इस लेवल को तोड़ देगा तो यहाँ पर और ज़्यादा बड़ा क्रैश देखने को मिलेगा। दोस्तों आइए अब हम अप्लाई करते हैं कुछ टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जब तक ये वॉल्यूम और आरएसआई इंडिकेटर्स अप्लाई हो रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स इस शेयर का अभी ओवरसोल्ड जोन में आ गया है, 24 के इधर चल रहा है। ओवरसोल्ड जोन का अर्थ यह है कि शेयर में ऑलरेडी बहुत बिकवाली हो गई है और यहाँ से एक रिवर्सल आ सकता है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं वॉल्यूम इंडिकेटर की तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो वॉल्यूम्स है उसमें हमें कई दिनों से कोई चेंज नहीं देखने को मिला है, एक ही जो जोन है उसमें ही वॉल्यूम्स चल रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि बहुत ज़्यादा वॉल्यूम कई दिनों से नहीं हुए। तो अगर दोस्तों इस शेयर में हमें एक ब्रेकआउट देखने को मिलता है वन थाउजेंड फोर्टीन रुपीज़ के लेवल का और एक अच्छे वॉल्यूम के साथ ये ब्रेकआउट होता है, तो उसके बाद ये जो लगातार हमें डाउन ट्रेंड देखने को मिला इस शेयर में, इस ट्रेंड का रिवर्सल हो सकता है और ये शेयर हमें वापस से एक न्यू हाई तक जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो अगर हम बात करते हैं इस शेयर में खरीदारी करने की, तो यहाँ पर दो सिचुएशन है। पहले तो इस शेयर में यहाँ से गिरावट आती है और ये शेयर 960 तक जाता है और 960 के बाद इस शेयर में एक रिवर्सल आता है। तो दोस्तों अगर 960 के लेवल पर ये शेयर अच्छे से सपोर्ट लेता है और उसके बाद हमें बुलिश रिवर्सल दिखाता है तो एक खरीदारी करने का अच्छा मौका रहेगा। और दोस्तों अगर कोई भी बुलिश रिवर्सल आएगा तो मैं आपको वीडियो बना के अपडेट कर दूंगा, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पर दोस्तों अगर इस शेयर में यहाँ से गिरावट नहीं आती और अगर ये शेयर यहाँ से सीधा जाता है 1014 के लेवल को और अगर ये शेयर 1014 का लेवल ब्रेक कर देता है तो यहाँ पर खरीदारी करने का अच्छा मौका रहेगा। दोस्तों हमारे जो टारगेट्स रहेंगे इस शेयर में वो रहेंगे 1072 का पहला टारगेट, दूसरा टारगेट यहाँ पर रहेगा हमारा 1170 रुपीज़ के जोन में, तीसरा टारगेट रहेगा 1281 का। तो यहाँ पर दोस्तों अगर ब्रेकआउट आता है तो स्विंग ट्रेड करने का एक अच्छा मौका रहेगा, क्योंकि यहाँ पर जो लगातार डाउन ट्रेंड था वो एक अप ट्रेंड में बदल जाएगा और ये शेयर 1281 तक शॉर्ट टर्म में आराम से जा सकता है। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।